Hi everyone, welcome back again to a new video. इस वीडियो में फ्लाइट रिलेटेड कैंपेन्स की ऑप्टिमाइजेशन, कम कॉल्स आना, कॉस्ट हाई जाना, बिडिंग प्रॉपरली ना कर पाना, इन सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ। तो यार मेरे क्लाइंट का एक लाइव अकाउंट है, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे लास्ट सेवन डेज का डेटा सेलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। इसमें इशू क्या आ रहा है, सब चीज़ें बढ़िया होती है ना, कॉल्स ना आए तो एक बहुत बड़ा रेड सिग्नल होता है। तो कैंपेन को ऑप्टिमाइज कैसे करना है, कीवर्ड में ऑप्टिमाइजेशन किस तरीके से करनी है, कॉस्ट को कम कैसे लानी है, कॉल्स को ज़्यादा कैसे बढ़ानी है, ये सारी चीज़ें हम आज की इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। अगेन लाइव अकाउंट है। सो बेसिकली इशू क्या आ रहा है, पहले मैं कैंपेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि कैंपेन में मैं आपको पहले ओवरव्यू देता हूँ, क्योंकि सब लोगों का जाना जरूरी है कि अभी हो क्या रहा है, इस चीज़ से आप रिलेट कर पाओगे। तो बेसिकली uh, ये मेरा कैंपेन है, ठीक है, जिससे uh, इसमें मैं आपका वेस्ट जेट को टारगेट कर रहा हूँ, ठीक है। वेस्ट जेट uh, जो हमारी airlines है उसको मैं टारगेट कर रहा हूँ। अब इसमें इशू ये है, देखो गाइज, कि जो हमारा ये कैंपेन है इसमें सब चीज़ बढ़िया है। आप देखो कि क्लिक थ्रू रेट 12% का क्लिक थ्रू रेट है, एंड keywords, किन keywords पे देखो, keywords भी एग्जैक्ट उन्हीं keywords पे आ, हमारी क्लिक्स आ रहे हैं जिन keywords पे हमें ऐड चलानी है। लेकिन हमें फ्लाइट बुकिंग चाहिए, चेंजेस, मॉडिफिकेशन, ये सब चाहिए, ये सब सही चल रहा है। अब ऑक्शन इनसाइट जो ये वाला रेट है ना, ये चीज़ देखो, यहाँ पे वेस्ट जेट है, ये सबसे ऊपर रहेगा। यहाँ पे एक कंपनी है एक्सप्लोर ट्रिप्स डॉट कॉम करके, यहाँ पे एक कंपनी है रिजर्वेशन मशीन डॉट कॉम करके, और यहाँ पे हम हैं। तो इससे हमारी बिडिंग में पता चल रहा है कि ये कितना बिड कर रहे हैं, हम कितना बिड कर रहे हैं। हमें इतना बिड भी नहीं करना एक्सप्लोर ट्रिप जितना, बट हमें रिजर्वेशन मशीन से ऊपर बिड करना पड़ेगा, क्योंकि ये इंप्रेशन शेयर आप देखोगे तो 19% का इंप्रेशन शेयर ये लोग ले रहे हैं, बट हम लोग कितना इंप्रेशन शेयर ले रहे हैं, लेस देन 10%, राइट। तो हमें 20% से ज्यादा इंप्रेशन शेयर लेना पड़ेगा। अब इस कैंपेन में मैं टारगेटिंग कौन सी कर रहा हूँ, manual cpc targeting कर रहा हूँ। अब इन क्लाइंट का इशू है कि इनका सब कुछ सही है, क्लिक्स भी आ रहे हैं, सीपीसी आप देख लो 196 से कम सीपीसी है, कोई ज्यादा नहीं है, बट इनकी ना कॉल्स कम आ रही है डेली बेसिस पे। तो हम उसी को आज इस वीडियो में केटर करेंगे। तो कॉल्स कम आने का जो रीजन होता है ना, मैं आपको बताता हूँ। पहले तो मैं कीवर्ड देख लो आप कि कीवर्ड में मैं क्या कर रहा हूँ। तो मैं कीवर्ड में बिडिंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारी keywords हैं, सीट सेल, देन इसमें, और हर कीवर्ड की मैंने अलग-अलग बिडिंग लगा रखी है। अब ये जो नंबर निकला है 189 रुपीज, ये कैसे निकला है, ये मैं अपने आप से नहीं ले रहा हूँ गाइस, ये आपको कैसे निकालना है मैं बताता हूँ। जो भी airlines आप टारगेट करें, अब अगर आपकी स्ट्रैटेजी मैनुअल है, कमेंट कर देना अगर आप लोगों को मैनुअल स्ट्रैटेजी से किस तरीके से google ads चलाते हैं वो नहीं पता, तो कमेंट करना, मैं जरूर आपको बताऊंगा। आप सबसे पहले टूल्स एंड सेटिंग्स में जाए, यहाँ पे कीवर्ड प्लानर में जाए, ठीक है, एंड कीवर्ड प्लानर में जाके यहाँ पे आपको आ, ये वाला करना है, get search volume and forecast, आपको ये करना है। और यहाँ पे आप अपने नॉर्मल कीवर्ड डाल दें, जैसे कि मेरा है वेस्ट जेट डील्स। यहाँ पे मेरे क्लाइंट ने मुझे आ, इस वाली स्क्रीन में क्लाइंट ने मुझे मतलब मैसेज किया हुआ है कि कौन कौन से कॉल्स उन्हें और चाहिए। अभी उनका कंसर्न ये कि सिर्फ बुकिंग से कॉल आ रही है हमारे पास, बट उनको चेंजेस, मॉडिफिकेशन, इन सब की भी कॉल्स चाहिए। तो एक बार मैं फटाफट यहाँ पे पहले देख लेता हूँ एक बार कि कौन कौन सा उनको चाहिए और जो हम मिस कर रहे हैं, ठीक है। यस, तो उन्होंने बोला है cancellation, new booking, WestJet rewards, changes, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ वेस्ट जेट डील्स, वेस्ट जेट रिवॉर्ड्स, ठीक है, और क्या बोला इन्होंने, वेस्ट जेट कैंसलेशंस, ठीक है, कैंसलेशंस, और क्या बोला एक न्यू बुकिंग, न्यू बुकिंग तो ऑलरेडी keywords मैंने डाले हुए हैं, ठीक है। तो ये तीन keywords का लेट्स से मुझे ऐड करने हैं अपने कैंपेन में, तो हाउ मुझे कैसे पता चलेगा कि इनका टॉप पेज का रेंज क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट हो रखा है सबसे पहले, तो आप टारगेट कंट्री अपनी वो सिलेक्ट कर लें जहाँ की आपको करनी है। तो मेरी कनाडा थी और यूनाइटेड स्टेट्स है मेरी टारगेट स्टेट्स, तो मैं इसको टारगेट कर लेता हूँ, यहाँ पे सेव कर लेते हैं इसको, ठीक है। अब यहाँ पे आपके पास आ गया है देखो टॉप ऑफ बिड पेज, तो यहाँ पे keywords के अकॉर्डिंग आपकी बिडिंग आ रही है। Top of bid page low range और हाई रेंज, तो रिवॉर्ड्स तो देखो काफ़ी ज़्यादा हाई है, चार सौ रुपये है, और वेस्ट जेट कैंसिलेशन आपका टू फिफ्टी फाइव है, तो हमें इसके आसपास ही लेना पड़ेगा तभी आपका सारी चीज़ें चलेंगी। इसका वन वन इलेवन था। वेस्ट जेट डील्स जो हमारा कीवर्ड है उसका एक सौ ग्यारह है, तो और हम ज़्यादा कर रहे हैं बिड, तो इस तरीके से आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो। अब देख लो वेस्ट जेट रिवॉर्ड के ना सर्चेज ज़्यादा है, तो इस पे, इस पे, इससे आप ये भी लगा सकते हो कि क्लिक्स आने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो हमेशा आप इस पे हाई बिड मत करना, आपका दस पंद्रह मिनट में सब बजट एग्जॉस्ट हो जाएगा। इसका तेरह सौ है कैंसिलेशन और डील्स जो है वो तो उन्नीस सौ है एवरेज मंथली सर्च ट्रैफिक। तो हम लोग इस पे काम करते हैं, ठीक है। अब चलते हैं वापस हमारे कैंपेन की तरफ एंड इन keywords को इंक्लूड करते हैं अब, ठीक है। देखो अब वेस्ट जेट सीट सेल है, सीट सेल में इसमें वन एटी नाइन हो रखा है, इसको मैं इसको कम करूँगा। वेस्ट जेट सीट सेल दो दो कैसे आ गया, अच्छा ये अलग अलग है। फ्लाइट्स इसको रहने देते हैं वन एटी नाइन पे। रिजर्वेशंस का दो सौ एक बिल्कुल ठीक है। वेस्ट जेट सेल इसका भी वन फिफ्टी नाइन ठीक है। डायरेक्ट फ्लाइट्स इसको तो मुझे आई गेस पॉज ही कर देना चाहिए इस कीवर्ड को। डायरेक्ट फ्लाइट्स को सर्च कर रहा हूँ, मतलब इंफॉर्मेशनल चीज़ है, ठीक है। WestJet flights phone number one ninety nine, flights Calgary, jet booking, तो ये सारे कीवर्ड तो ठीक है। बस ये जो हमारे हैं वेस्ट जेट सीट सेल, इसका मैं यहाँ से मैक्स सीपीसी बिड कम करूँगा पहले तो, ठीक है। इसको मैं वन फोर्टी नाइन करूँगा। हमारे कीवर्ड में जो सबसे ज़्यादा बिड है ना उसको आपको मैनिपुलेट करने की ज़रूरत है, अदरवाइज़ क्या होगा आपकी जो डेली बजट है ना बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाएगा, क्योंकि सर्च ट्रैफिक जिस कीवर्ड का ज़्यादा है तो और उसमें बिड भी आपने ज़्यादा किया हुआ है तो बहुत जल्दी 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 आपका वो खाएगा। पहले तो मैंने एक, एक बार ऐड ग्रुप मैंने गलत सेलेक्ट कर लिया, एक सेकेंड। तो वीडियो लंबी हो सकती है बट यार लाइव चीज़ दिखा रहा हूँ तो लंबी चलेगी, है ना। और सब्सक्राइब कर देना चैनल को, वरना नेक्स्ट वीडियो मिस आउट कर जाओगे आप। और एक और चीज़ गाइस, ये कैंपेन की बिडिंग स्ट्रेटेजी बहुत अलग है। आपको अगर manual cpc बिड कैसे करते हैं ये भी सीखना है तो कमेंट में बता देना, बना देंगे एक और वीडियो, उसमें क्या है, है ना। तो वेस्टजेट चेंज फ्लाइट फ़ी, ठीक है, ये तो है ही हमारा। सबसे पहले मैं स्टेटस इसको वो कर लेता हूँ, सिक्सटी एट keywords हैं सारे एलिजिबल वाले ऊपर आ जाएँ, है ना, ये रहे। अब देखो इसमें सबसे ज़्यादा बिड मैं किस कीवर्ड पे कर रहा हूँ, दो सौ पार कोई एक है तो एक वेस्टजेट रिजर्वेशन ही है, वेस्टजेट सेल ये कम है, फ्लाइट्स फ्लाइट्स कम है। अब इसमें मैं ऐड करता हूँ जो हमने कीवर्ड उधर देखे थे। सबसे पहले आप यहाँ पे डालें इस वाले पार्ट में वेस्टजेट रिवॉर्ड्स, ठीक है, इसको मैं एक ले लेता हूँ। वेस्ट जेट रिवॉर्ड्स एक ही कीवर्ड है वैसे तो, लॉगिन वॉगिन पे ना आ जाए तो इसको मैं रखूँगा एग्जैक्ट मैच पे, क्योंकि हमने देखा था वो एग्जैक्ट मैच पे ही इतना सर्च हो रहा था, ठीक है, वेस्ट जेट रिवॉर्ड्स, ठीक है। और एक और क्या था हमारा वेस्ट जेट का कैंसलेशन, कैंसलेशन में कैंसल्ड फ्लाइट्स आप गलती से भी ना लें, ठीक है। WestJet cancellations, WestJet free cancellation, WestJet changes, WestJet cancellation, WestJet flight cancellation, trip cancellation is also basically हमें वो वाली क्वेरीज लेनी है जिस पे लोग कैंसिल करवाना चाह रहे हैं, ठीक है। टिकट ट्रांसफ़र ये सब ले लिया, एंड नंबर, कैंसलेशन नंबर एक हो सकता है, या फिर रिफंड देख लेते हैं क्या आता है इसमें। WestJet dot com refund, ये तो कोई कीवर्ड नहीं है। वेस्टजेट कैंसलेशन रिफंड ले लिया हमने। रिफंड नंबर सर्च कर लेते हैं कि वही फ़ोन नंबर हो, ठीक है। और क्या कीवर्ड बोले इन्होंने, चेंजेस, वेस्टजेट की चेंजेस, यार चेंजेस तो हमने डाले हुए हैं वैसे यहाँ पे, WestJet changes, name change, cancel flight within twenty four hours, ownership change ले लेते हैं, change name on WestJet ticket, same day change, ये पता नहीं कौन सा कीवर्ड है, मुझे पता नहीं तो मैं इस कीवर्ड को नहीं डालूंगा। तो सारे ही हो गए हैं इसमें, ठीक है। अब इसमें इशू ये है कि आ, ये वाले कीवर्ड हमें ब्रॉड में लेने चाहिए, फ्रेज में चाहिए, एग्जैक्ट में लेने चाहिए। आई थिंक अगर डायरेक्ट इसमें दे रहा है गूगल और हमें सिर्फ ऐसी क्वेरीज चाहिए तो एग्जैक्ट मैच में आ जानी चाहिए ये वाली keywords, राइट। तो एक काम करते हैं, हम इनको सेव कर लेते हैं पहले, इनको इकट्ठे हम एग्जैक्ट मैच पे हम कर देंगे, ठीक है। तो पहले तो इसको मैं ऊपर कर लेता हूँ ब्रॉड मैच वाले, सबको आप इकट्ठे सेलेक्ट कर लें पहले तो, एंड uh, ठीक है, ये ब्रॉड मैच हो गए हैं। इसको हमें क्या करना है, मैच टाइप करना है, इसको चेंज एग्जैक्ट करते हैं, देखते हैं क्या होता है। Exact is done, तो थोड़ा सा टाइम लेगा ये, ठीक है। अब इसके बाद करने के बाद आपको इनकी सी पी सी बिड्स हमें लगानी पड़ेंगी, तो ये वाले मैं फिर से एक बार सिलेक्ट कर लेता हूँ। पेंडिंग रिव्यू वाले ही हैं बेसिकली। तो इसमें एक मैं बहुत बेसिक सा लगाऊंगा पहले तो, जो भी है दो डॉलर से ऊपर नहीं जाएंगे हम लोग। और इंडिया में मतलब है तो यूएस में ऐड चल रही है बट इंडिया अकाउंट है, तो इसमें यहाँ से मैं सी पी सी बिड जो चेंज कर लूँगा, आपका दो डॉलर बनेगा, अस्सी into two is one sixty, तो one fifty nine will be a good thing. और बेटर है कि आप वन सिक्सटी वन कर लें, तो दो, दो डॉलर से ऊपर जो बिड कर रहेगा उससे ऊपर हमारी चली जाएगी, ठीक है। तो ये भी हो गया है, दिस इज़ ऑल डन। ये तो हुआ हमारा ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। ये हमने keywords को ऑप्टिमाइज़ किया, हम, हमने नए कीवर्ड ऐड करे क्योंकि क्लिक थ्रू रेट बहुत ज़्यादा हाई है, बट, uh, उसमें हमारा ना वो नहीं बन रहा, इसमें कन्वर्जन और कॉल्स नहीं लैंड हो रही है ज़्यादा, ठीक है। तो ये सारे हमारे एलिजिबल keywords हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। Um, WestJet call centre reservation, इसमें से कोई कीवर्ड मैंने पॉज किया हो तो उसको भी हम दोबारा ऑन कर सकते हैं। वेकेशंस डील, इसको भी ऑन कर देते हैं। ऑन करने के बाद इसको हम एग्जैक्ट मैच पे कर देते हैं, ठीक है। एंड ऐसे बहुत सारे फ़ोन नंबर और भी मिल जाएंगे हमें। ऐसा कोई वेस्टजेट फ्लाइट्स मैंने बंद किया हुआ है। यहाँ पे आप देख रहे हो कि बिलो पहले पेज की बिड छः सौ रुपये है। कैंसिल वेस्टजेट फ्लाइट ऑनलाइन दो सौ आठ है, तो इसको भी हम कंसीडर कर सकते हैं इस कीवर्ड को। इसको मैं एग्जैक्ट मैच करूँगा और दो सौ दस रुपये में इसकी सीपीसी लगा दूंगा, दो सौ दस, डन, ठीक है। एंड इसको हम लोग हंड्रेड कर लेते हैं क्योंकि अब keywords बहुत सारे आ गए हैं। अब एक बार दोबारा इसको, हम्म, सारे keywords आ गए हैं, देखते हैं कि और कोई कीवर्ड रह तो नहीं। जैसे ये है नेम करेक्शन, इसको भी हम ऑन कर लेते हैं एंड इसको हम लोग इसमें एग्जैक्ट मैच सेलेक्ट कर लेंगे यहाँ पे, ठीक है। Change my flight ticket cancellation, ये भी काम का कीवर्ड है, ऑल्दो लिया हुआ था शायद से, हमें याद नहीं आ रहा, बट एग्जैक्ट मैच में मैं करूँगा। वन एटी नाइन ठीक है इसका। सेल विल आज तो नहीं। रिक्वेस्ट रिफंड, इसका देखो वन नाइन्टी नाइन है, तो ये एक अच्छा कीवर्ड है, इसको हम ले सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। इसको हम दो सौ की बिड लगा देंगे इसमें, तो ये फर्स्ट पेज पे आने लग जाएगा ऊपर, ऊपर की तरफ। तो इसको हम दो सौ कर देते हैं।
देखो इस इस इंडस्ट्री में ना फर्स्ट पेज पे ही आपको आना पड़ेगा, तभी कुछ काम बनेगा, वरना आप ऐसे ही क्लिक्स लेते जा जाओगे बट होगा नहीं कुछ, ठीक है। तो गाइज यही था आज की इस वीडियो में। एंड वीडियो में uh, कुछ भी आपको डाउट्स वाउट्स है तो कमेंट कर देना है, डायरेक्ट फ़ोन वोन मत करना अंटिल आपको कैंपेन सेटअप ना करवाना हो। कमेंट कर देना उसमें, आई विल जितने मैं कमेंट देखता हूँ मैं रिप्लाई करता हूँ उन कमेंट्स का जो काम के होते हैं। एंड uh, इसमें अब देखने की बात यह है कि अब आज हमारे पास कॉल्स आती है कि नहीं इस ऑप्टिमाइजेशन के बाद, क्योंकि देखो कैंपेन में कोई दिक्कत नहीं है। देखो सीटीआर अच्छा है, मतलब कीवर्ड सही थे, एड कॉपी भी सही है, तो सीटीआर भी सही है। लैंडिंग पेज व्यूज़ भी हमने यहाँ पे चेक किया हुआ है, यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। लैंडिंग पेज व्यूज़ भी आप देखोगे तो इसमें सही है। अभी रेट तो आया नहीं है मेरे ख्याल से, अगर लास्ट फोर्टीन डेज करो तो आएगा, नहीं आया, बट इसमें लैंडिंग पेज मैंने अच्छे से डिज़ाइन किया तो सब सही है। अब वेट करते हैं कि कीवर्ड सही बने कि नहीं। आ, बाकी गाइस इस वीडियो में कुछ यूज़फुल मिला हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और अगर आपको manual cpc पे कैंपेन सेटअप करना है, सब सीखना है तो कमेंट में बताना, मैं ज़रूर एक नेक्स्ट वीडियो में बना दूंगा। So till then stay tune and bye bye.